Mission Shikshan Samvad के पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की सीरीज में प्राथमिक स्तर के गणित विषय के प्रकरण औसत में हम औसत की चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात उठती है कि औसत किसे कहते हैं। औसत को हम अंग्रेजी में एवरेज कहते हैं। इसको हम अंग्रेजी में एवरेज कहते हैं। एवरेज हम लिख सकते हैं ए भी एवरेज। एवरेज माने होता है औसत। ये अंग्रेजी वर्ड है, इंग्लिश भाषा का वर्ड है औसत में अंग्रेजी में औसत को एवरेज कहेंगे। दो या दो से अधिक औसत एक राशि का नहीं निकलता है, उसके लिए दो या दो से अधिक राशियाँ होनी चाहिए, वो भी कैसी सजातीय राशियाँ। सजातीय राशियों का मतलब होता है कि एक जैसी राशि है, किलोग्राम में हो तो किलोग्राम में दोनों हो, अगर मीटर में है तो दोनों मीटर में हो, सेंटीमीटर में है तो दोनों सेंटीमीटर में हो, तभी हम औसत निकाल सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक को हमने क्या कहते हैं मीटर में लिया, एक को सेंटीमीटर में लिया और औसत निकालना चालू कर दिया। तो राशियों का मात्रक सेम होना चाहिए, एक बार एक समान होना चाहिए। इस बात का औसत निकालते समय विशेष ध्यान रखेंगे, ठीक है। राशियों को उन राशियों की संख्या से भाग करने पर, कितनी संख्याएं हैं उनसे भाग करने पर प्राप्त भागफल उन राशियों का औसत कहलाता है। जैसे औसत बराबर है आंकड़ों का योग बटा में आंकड़ों की संख्या। कुल आंकड़ों का योग कितना हुआ और उनकी संख्या कितनी है, उससे हम क्या करेंगे, औसत की गणना कर लेंगे। अब हम प्रश्न की बात करते हैं। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन सी हुई, पहले हमको लिखना पड़ेगा। प्रथम पांच अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या या तो स्वयं से कटे या एक से कटे, वह अभाज्य संख्या कहलाती है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, फिर तीन है, स्वयं से कटती है या एक से कटती है, पाँच है, सात है, फिर ग्यारह है, क्योंकि आठ नौ दस किसी ना किसी से और से कटती है। ये सब अपने आप से कटने वाली अभाज्य संख्याएं हैं। औसत कितना होगा? औसत बराबर होगा आंकड़ों का योग बटा में आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों का योग बटा में आंकड़ों की संख्या आंकड़ों का योग करते हैं। दो धन तीन धन पाँच धन सात धन ग्यारह। कुल संख्याएँ कितनी है? पाँच। पाँच से भाग दे देंगे। तीन दो पाँच पाँच दस सात सत्रह और सत्रह ग्यारह अट्ठाईस। अट्ठाईस बटा में पाँच। पाँच से भाग दिए। क्या हो गया? पचास पच्चीस। और इसके बाद हमने लिया तीन बचा था, दशमलव लगाएँगे छः बार ज़ीरो बढ़ा देंगे तो पाँच छक्का तीस। तो औसत कितना आ गया? पाँच दशमलव छः। औसत बराबर क्या हो गया? पाँच दशमलव छः। तो इस प्रकार के सवालों को और भी बदल के दिया जा सकता है। यहाँ पे हमने अभाज्य संख्या लिया है, वहाँ पे सम संख्या दे सकता है। प्रथम पाँच सम संख्या, प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्या, प्रथम पाँच अभाज्य संख्या पे हमने ले लिया है, विषम संख्या, भाज्य संख्या। तो आप इस तरह के सवालों को इस तरह से हल कर सकते हैं। इसके लिए हमें संख्या पद्धति में जो संख्याएँ बताई गई हैं, उनका पूर्ण रूप से ज्ञान रखना अत्यंत ही आवश्यक है। अगला है, सचिन ने आठ महीनों में, मैचों में औसतन 110 रन बनाए। सचिन ने आठ मैचों में औसत रन बनाए 110। सचिन द्वारा हम लिखते चलेंगे, आठ मैचों में औसत रन बने बराबर 110 रन। फिर कह रहा है सात, तो कुल रन निकल, कैसे निकलेगा भाई? औसत बराबर होता है आंकड़ों का योग बटा में संख्या। तो कुल रन अगर हमको निकालना है, आंकड़ों का योग निकालना है, तो कुल रन क्या हो गए? कुल रन आठ मैचों में बने, कैसे ज्ञात करेंगे? जो औसत है उसमें आठ से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा 880 रन। कुल रन उसने कितने बनाए? 880 रन बनाए। फिर कह रहा है सात मैचों में कुल रन बनाए हैं, सात मैचों में कुल रन बराबर 750 रन उसने बनाए। तो आठवें मैच में बना हुआ रन क्या हो जाएगा? इसलिए आठवें मैच में यही पूछ रहा है, बना रन। कितना रन बनाया उसने? भाई कुल रन बनाया था 880 रन बनाया था टोटल आठों मैचों में, और 750 रन उसने क्या किया है, सात मैचों में बनाया, इसको घटा देंगे। यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो, आठ में से पाँच गया तीन, और यहाँ पे आठ में से सात गया एक, एक सौ तीस रन। यानी कि आठवें मैच में सचिन द्वारा 130 रन बनाया गया है। पहला काम है कि यहाँ पे औसत दिया था, तो औसत से जितने मैचों का औसत दिया था उन सभी मैचों का हमको क्या करना है, कुल रन ज्ञात करना है। सबसे पहले कुल रन ज्ञात कर लेंगे। फिर सात मैचों का योग दिया है इसमें कि सात मैचों में कितने रन बनाए, उसको हम क्या करेंगे, अलग लिख देंगे। और आठों का योग जो था उसमें से सात गो का योग घटा देंगे तो हमको आठवें मैच में बने हुए रनों का योग पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मोहन और सोहन की औसत आय पाँच हजार रुपये प्रति माह है। तो हम लिख लेंगे राम मोहन और सोहन की कुल आय। कुल आय क्या होगी, औसत आय में संख्या से गुणा कर देंगे। औसत आय गुणे संख्या, औसत आय गुणे संख्या, जो उनकी संख्या है, संख्या तीन लोगों की यहाँ बात हो रही है तो पाँच हजार रुपया प्रति माह कमा रहे हैं और गुणे तीन कर देंगे तो ये हो जाएगा रुपये पंद्रह हजार प्रति माह। फिर राम की रुपये चार हजार पाँच सौ प्रति माह और मोहन की छः हजार चार सौ पचास रुपये प्रति माह कमाता है। राम और सोहन, राम और मोहन की कुल आय निकाल लेंगे। राम और सोहन की कुल आय, कुल आय हमने निकाल लिया, ये हो गया चार हजार पाँच सौ प्लस छः हजार चार सौ पचास, दोनों जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पचास, चार और पाँच नौ और छः चार दस, दस हजार नौ सौ पचास रुपया दोनों की आय हो गई। अब कह रहा है मोहन की प्रतिमाह आय, मोहन की प्रति माह आय क्या हो जाएगी? मोहन की प्रतिमाह आय देखें तो इसका मान हो जाएगा बराबर कुल आय थी पंद्रह हज़ार रुपया तीनों की मिला के, उसमें से दस हज़ार नौ सौ पचास घटा देंगे। दस हज़ार नौ सौ पचास घटाएँगे तो हमारे पास बचेगा चार हज़ार पचास रुपया। चार हज़ार रुपये, चार हज़ार पचास। घटा के देख लीजिएगा, रुपये चार हज़ार पचास रुपये हमारा मोहन की आय निकल जाएगी। तो इस प्रकार हम औसत के और भी सवाल लगा सकते हैं। वर्कशीट आपको उपलब्ध करा दी गई है, आप लोग वर्कशीट पे सवालों को देख लेंगे, जो भी आ रहा होगा लगा लेंगे। जहाँ नहीं समझ में आएगा वहाँ वीडियो देखकर आप आसानी से समझ सकते हैं। धन्यवाद।